नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो चलिए बात करेंगे कल के रैंकिंग की। जी हाँ, 118 डे की रैंकिंग की बात करेंगे। टाइम लूप में फंसे हुए घर वालों ने क्या किया परफॉर्म, कैसे किया परफॉर्म, किसने ज्यादा फुटेज टाइम लूप में भी ले ली, उसकी भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं ये सिलसिला, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है जिन्होंने चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you so much. तो नंबर नाइन से शुरू होता है हमारा सिलसिला और नंबर नाइन पे हम रखते हैं Devoleena भट्टाचार्य को। Devoleena भट्टाचार्य को काम ही कुछ ऐसा दिया गया था जिसमें परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कुछ नहीं था और वो था अपना मेकअप करना राखी सावंत का। तो Devoleena ने अपनी तरफ से परफेक्ट किया, बहुत अच्छे से वो जा रही थी। मगर दोस्तों अगर हम बात करें फुटेज की या ज़्यादा दिखने की तो उसमें वो ज़्यादा नहीं दिखी कल के दिन में। तो Devoleena आते हैं नंबर नौ के ऊपर। नंबर आठ पे आ गए हैं Vikas Gupta. उनका भी सेम टाइप ही था। बीच में उन्होंने कोशिश की जब रुबीना गिरती है पूल में वहां पे बचाने की, फुटेज लेने की, इसलिए थोड़ा Devoleena से आगे आ गए हैं। बट उनका भी काम यही था राखी सावंत का मेकअप करना और बाकी कुछ खास नहीं नजर आया उनका काम। और हाँ, उनका अर्शी के साथ भी था कि सफाई कर ले, एक डायलॉग था वो बाकायदा उन्होंने याद रखा टाइम लूप में और उसको वो कंटिन्यू करते नजर आए। तो Vikas Gupta का काम भी ओके टाइप ही था कल के दिन। तो वो आते हैं नंबर आठ के ऊपर। नंबर सात पे आते हैं अली गोनी। अली गोनी के पास कुछ करने को था ही नहीं। पहले था कि सोना है, जब तुनुक तुनुक तुन तुनुक तुनुक तुन तारा रा रा बजता है, उसके बाद फिर उनको था कि रुबीना को बचाना है। इसके बीच में उन्होंने कुछ फुटेज ली हो तो वो कह सकते हैं हम लोग बातचीत करने में, डायलॉग शेयर करने में, बट ज्यादा कुछ करने के लिए अली गोनी के पास कल के दिन नहीं था। तो वो आते हैं नंबर सात के ऊपर। नंबर छह पे आ गए हैं अर्शी खान। अर्शी खान ने पहली बार में ही एक चीज करके फुटेज बटोर ली थी जब उनको पहले टास्क करने को मिला था, जिसमें था कि उनको लगेज रूम साफ करना, उसी में उन्होंने लड़ाई करके फुटेज बटोर ली थी कि मैं अब यही, क्योंकि टाइम लूप है तो बार बार यही करना पड़ेगा और मेरे पे एंड होगा। तो वो अर्शी खान ने एक पत्ता यहाँ पे यूज कर दिया था और वो बहुत अच्छे से उन्होंने प्ले किया। राहुल से लड़ाई की, वो भी लूप में रखा, उसमें भी उन्होंने अपना फुटेज निकाला। तो अर्शी खान ने अपने टास्क के अकॉर्डिंग अपनी तरफ से काफ़ी इनपुट्स दिए हैं और फुटेज निकाला है। तो परफॉर्मेंस वाइज भी अगर कहेंगे अर्शी खान की अच्छी थी। उन्होंने दोस्ती पे भी अपने सवाल जो थे वो उठाए, अली और राहुल के साथ लड़ाई भी की, Nikki को लेके भी अपना कंपैरिजन दिखाया कि मुझे आपने नीचा दिखाया है, Nikki को आप फिर से एक्सेप्ट कर रहे हो। वो सारी चीज़ें अर्शी खान कल करती हुई नजर आई। तो अर्शी खान आती है नंबर छः के ऊपर।
नंबर पांच पे आ गए हैं अभिनव शुक्ला, टॉपलेस बॉय जो हमेशा सन बाथ लेते रहते हैं। वही चीज Bigg Boss ने नोटिस की और उनको वही टास्क दिया कि आप सन बाथ लेंगे और राखी आपका मसाज करेगी। अब अभिनव शुक्ला आगे टेंशन में, राखी सावंत मसाज करेगी, रुबीना भी टेंशन में कि राखी सावंत मसाज करेगी, जिससे वो ऑलरेडी अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर Bigg Boss ने साथ में उनके डाल दिया है। तो इस चक्कर में अभिनव शुक्ला कंपैरेटिवली ज्यादा दिखे हैं और फिर वो किंग भी बन गए अपनी होशियारी के साथ। तो उनकी अगर हम रैंकिंग नंबर पांच पे नहीं रखेंगे तो क्या हम उनके साथ नाइंसाफी नहीं करेंगे? जी हाँ, हम नाइंसाफी नहीं करेंगे, उनको रखेंगे नंबर पांच के ऊपर। नंबर चार पे आ गई है Nikki Tamboli. Nikki Tamboli की परफॉर्मेंस कल काफी अच्छी थी। वो राहुल से दोस्ती करना चाहती थी और राहुल के लिए कुछ करना चाहती थी। राहुल ने भी अपनी तरफ से दोस्ती निभाते हुए उनको सीक्रेट बता दिया कि तुम्हारा जो लिविंग एरिया साफ करने वाला झाड़ू है वो छुपा दिया है किसी ने, मगर नाम नहीं बताया। तो यहीं से Nikki और राहुल की दोस्ती खट्टे मीठे स्वादों के साथ आगे बढ़ती हुई नजर आई, जो बहुत अच्छी लगी। और Nikki Tamboli ने जिस तरह से चीज़ों को किया, पार्टिसिपेशन लिया, चाय कॉफ़ी जो भी था, उसमें भी Nikki काफ़ी अच्छी दिख रही थी कल के दिन। तो Nikki आती है नंबर चार के ऊपर। नंबर तीन पे आ गई है Rubina Dilaik. Rubina Dilaik की परफॉर्मेंस में कुछ खास था नहीं करने के लिए, मगर फिर भी बहुत बड़ा चैलेंज था उनके लिए, क्योंकि वो वाटर फोबिया उनको है और बार बार उनको पूल में गिरना है और अली को उनको बचाने के लिए पीछे गिरना है। तो जिसको वाटर फोबिया हो उसके लिए बहुत बड़ी चीज़ है बार बार गिरना। बट उसमें परफॉर्मेंस लाइक कुछ नहीं था जिसमें कि जैसे Rubina Dilaik की परफॉर्मेंस होती है। मगर यस, उन्होंने अभिनव शुक्ला के जो टास्क था जो राखी के साथ था उसमें उनकी पार्टिसिपेशन थी, Nikki की हेल्प करने में उनकी पार्टिसिपेशन थी और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बीच बीच में किया। तो Rubina Dilaik आते हैं नंबर तीन के ऊपर। नंबर दो पे आगे हैं Rahul vaidya. Rahul vaidya की कल अलग ही कुछ दिखाई दिए, जैसे कि टाइम लूप वाला था वो बड़े अच्छे से करते हुए नजर आए। हर बार सेम डायलॉग से एंट्री लेते थे, चाय बनाना, फिर सबको चाय पिलाना, फिर कॉफ़ी बनाना, कोल्ड कॉफ़ी देना, मतलब उनको काफ़ी हद तक अपने डायलॉग याद थे, जो टाइम लूप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपकी कंटिन्यूटी वर्ड्स की मेंटेन करना, एक्शंस की तो हो जाती है इधर उधर, मगर वर्ड्स की कंटिन्यूटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होती है, जो Rahul vaidya ने काफ़ी हद तक किया। बट अनफॉर्चुनेटली जो किंग बने थे वो उनके दुश्मन है, तो उन्होंने उनको आउट कर दिया। बट Rahul vaidya ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, Nikki के साथ भी उन्होंने बहुत अच्छी दोस्ती वाली बातें की और उन्होंने क्लियर कहा कि कैसे दोस्ती के मायने होते हैं, क्या होता है। और राखी के साथ भी बहुत अच्छा था वो सीन जिसमें राखी नहीं थी मगर फिर भी टाइम लूप में था, तो वो राखी को इमेजिन करके उनको गार्डन में खींचते हुए नजर आए। तो Rahul vaidya आते हैं नंबर दो के ऊपर।
number one पे आ गई है राखी सावंत। दोस्तों, राखी सावंत की परफॉर्मेंस की जितनी तारीफ की जाए उतनी ही कम है। कुछ लोगों को शायद उनकी परफॉर्मेंस नहीं अच्छी लग रही है, but definitely Rakhi Sawant show को जरूर ड्राइव कर रही है, क्योंकि राखी सावंत का टेरर अभिनव की नजरों में दिख रहा है हम लोगों को। और रुबीना भी उनसे थोड़ी सी अलग हो गई है, उनको भी लग रहा है कि ये थोड़ी खतरनाक हो गई है। तो ऐसे खतरनाक प्लेयर Bigg Boss को घर के अंदर चाहिए, नहीं तो आ, मलाई मलाई प्लेयर्स के साथ Bigg Boss का जो एंटरटेनमेंट फैक्टर है वो खत्म हो जाएगा। अब राखी सावंत ने कल भी बहुत फुटेज बटोरी है, वो जो मसाज वाला सीन था, फिर उसका तेल छुपा दिया, जानबूझ के उसको तंग कर रहे थे, मगर वो नहीं हटी। उसने कहा कि मैं मजा दूंगी आप लोगों को। फिर जो अभिनव के लिए उसका प्यार है Vikas Gupta के साथ जो सीन कर रही थी वो भी अलग ही था। तो राखी सावंत काफी हद तक मैं कह सकती हूँ फुटेज बटोरती कल के दिन दिखाई दी। तो आती है number one के ऊपर। ये थी दोस्तों Ranking 118 डे की, आपको कैसी लगी जरूर comment करके बताइएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.